हमारा जो आज का टॉपिक है that is about the new thing जो कि हमने स्टडी करनी है, जिसका नाम है Enthalpy. Enthalpy जो है हमारे पास, ये एक नई टर्म है जो हमने डिफाइन करनी है आज। It's very easy. हम कंसीडर करते हैं अपने पिछले टॉपिक वाला ही सिस्टम जिसमें हमारे पास एक सिलेंडर था, उस सिलेंडर के अंदर हमारे पास गैस थी और उस गैस के अंदर जो है हमने एनर्जी दी और उसका वॉल्यूम जो है वो चेंज हुआ था। This is the piston. अब उसी केस में हमने लास्ट जो बात की थी वो ये थी कि हमने वॉल्यूम को कांस्टेंट रखा है। अब इस केस में हम बात करते हैं कि हमने आपके पास जो है प्रेशर वो कांस्टेंट रख दिया है। नाउ अब हम जितनी भी डिस्कशन करेंगे इस केस स्टडी को लेके, उसके अंदर प्रेशर जो होगा वो कांस्टेंट होगा। अब जो हीट एनर्जी हमने इसके अंदर दी, जो हमने Q इसके अंदर दिया, the total amount of heat energy, वो क्या करेगी जाके? ये एनर्जी बेसिकली दो काम करेगी। जो हीट एनर्जी हमने उसको प्रोवाइड की हीट, वो जो है वो दो काम करेगी, टू थिंग्स। कौन कौन सी? Number one is that will increase the internal energy. कुछ जो हिस्सा होगा इसका वो सिस्टम की इंटरनल एनर्जी में ऐड होके उसकी एनर्जी को बढ़ा देगा। और दूसरा जो हिस्सा था इसका, some of the part of this heat energy जो कि हमने इसको दी, वो क्या करेगी? That will work, वो वर्क करेगी। फॉर एग्जांपल ये हमारे पास अगर सिलेंडर था तो इसके अंदर जो वॉल्यूम इसका अब चेंज होना है, आपने अमाउंट ऑफ the Q, ये क्यू ने कुछ क्यू जाके इसकी इंटरनल एनर्जी में ऐड हो गई और बाकी की क्यू ने इसका वॉल्यूम जो है वो बढ़ा दिया, वर्क को जो है वो परफॉर्म किया। तो यहाँ से जो हमें ये पता लगा कि आपके पास जो है वर्क वो किया है आपकी इंटरनल एनर्जी को मिलने वाली हीट ने। तो अब यहाँ पर जब हम वर्क की और इंटरनल एनर्जी की ई की बात करेंगे तो फिर इन दोनों को रिलेट करते हुए हमें एक नई टर्म डिफाइन करनी पड़ेगी जिसका नाम है Enthalpy.
या जिसको हम heat content of the system कहते हैं कि सिस्टम का टोटल हीट कंटेंट जो है वो कितना है। तो अगर मैं बात करता हूँ total heat content of our this system, तो इसके अंदर अगर आप देखें तो टोटल हीट कंटेंट तो होगा Enthalpy, जिसको मैं कह रहा हूँ, जिसको मैं H कहूँगा, डेल्टा H की पारी बाद में आएगी, H पे हम रिप्रेजेंट करते हैं Enthalpy को। तो H जो है इसकी, इस सिस्टम की, that will be equal to the internal energy, जो कि इसकी सिस्टम की एनर्जी मौजूद है, प्लस वो एनर्जी जो इस्तेमाल हो गई है वर्क करने में, और वो कौन सी एनर्जी है, वो वर्क की फॉर्म में मैं लिखूंगा, that is PV। Total energy, total heat content of the system तो यही है ना कि जो एनर्जी उसके पास इंटरनल एनर्जी की शक्ल में मौजूद है वो, प्लस वो एनर्जी जो उसने इस्तेमाल कर दी थी वर्क करने में। तो उन दोनों को जब मैं सम अप करूंगा तो मेरे पास total heat of the content system निकल आएगा, जिसको मैं Enthalpy कहता हूँ। Enthalpy अब स्टेट फंक्शन है और इसको हम जाउल्स में और किलो जाउल्स में जो है वो लिखते हैं, क्योंकि ये भी हीट कंटेंट है, एनर्जी है। अब जब कि ये स्टेट फंक्शन है तो we can not find out this value, we will only find out the delta H, क्योंकि स्टेट फंक्शन में हम इनिशियल और final values exact find out नहीं कर सकते, but we can only find out the change के प्रोसेस जब हमने कर लिया तो उसमें चेंज कितना आया। तो डेल्टा एच से जब मैं इस पूरी इक्वेशन को मल्टीप्लाई करूंगा तो it will be something like this. PV के साथ डेल्टा मल्टीप्लाई होगा, ई के साथ डेल्टा और डेल्टा एच। ये इक्वेशन जब मैं एक्सपेंड करूंगा तो it will be something like this, ये डेल्टा अंदर हो जाएगा मल्टीप्लाई। जब ये मल्टीप्लाई होगा तो पहला केस होगा कि V और P के साथ डेल्टा आ जाएगा, प्लस P वैसे ही और V के साथ डेल्टा आ जाएगा। ये नई इक्वेशन बन गई। अब हमने शुरू में एक बात की थी कि हम जो है प्रेशर को लेके चल रहे हैं कांस्टेंट। जब प्रेशर कांस्टेंट होगा तो डेल्टा P zero हो जाएगा। जाहिर सी बात है जब P1 बराबर होगा P2 के तो डेल्टा P क्या होता है, P2 minus P1, तो that will be zero. तो जब डेल्टा P zero हो जाएगा तो ये वैल्यू ख़त्म और हमारे पास जो नई इक्वेशन आएगी वो होगी delta H is equal to delta E plus P delta V। तो this is the equation of enthalpy जो कि हमारे पास इस्तेमाल होगी और इसकी डेरिवेशन आपको यहाँ तक जो है वो आनी चाहिए।
अब हम बात करते हैं इस इक्वेशन में delta H is equal to delta E plus P delta V। आपको पता है कि सॉलिड्स एंड लिक्विड्स जो होते हैं they are incompressible, ये बहुत कम कंप्रेस होते हैं। सॉलिड्स तो बिल्कुल नहीं होते और लिक्विड्स वेरी लेस, जबकि गैसेस जो सी होती हैं they are compressible, उनको हम कंप्रेस कर सकते हैं। तो सॉलिड और लिक्विड के केस में जो वॉल्यूम का चेंज होता है delta V that is almost zero, जबकि गैसेस के केस में delta V is not equal to zero, क्योंकि वॉल्यूम इनका रीजनेबली चेंज होता है। तो जब हम सॉलिड और लिक्विड में डेल्टा we zero होगा तो ये टर्म भी हो जाएगी ज़ीरो। तो हमारे पास सॉलिड्स और लिक्विड्स के केस में delta H is nearly equal to the delta E, जो इंटरनल एनर्जी होती है वही जो है उसकी Enthalpy भी होती है सॉलिड्स और लिक्विड्स के केस में। लेकिन in gases the overall equation जो सी है वो ही अमल में आएगी, क्योंकि इसके अंदर डेल्टा we की वैल्यू अब ज़ीरो नहीं रहती। तो ये चीज़ भी जो है आपके माइंड में जो है वो रहनी चाहिए। अब इस इक्वेशन को हम आगे लेके चलेंगे जो हमने अभी डिराइव की, जो कि थी delta H is equal to delta E plus P delta V। अब अगर आप रिकॉल करें, इसको मैं इक्वेशन नंबर 1 कह देता हूँ। अगर आप रिकॉल करें फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स, वो क्या था? वो ये कहता था कि जो आपके पास डेल्टा ई है that is equal to Q plus W। अब W क्या है? W is the work which is done by the system। अब सिस्टम जो वर्क कर रहा होता है that comes out to be negative, तो minus P delta V work होगा। इस वर्क को उठा के जब मैं इस इक्वेशन में पुट करूँगा तो it will come out Q plus into minus P delta V delta E। ये जो है डेल्टा ई की वैल्यू बन जाएगी Q plus minus minus into P delta V। ये जो इक्वेशन नंबर 2 है फर्स्ट लॉ से मैंने निकाली, मैं इसको इक्वेशन नंबर 1 में पुट करूँगा। I will write put equation 1, equation 2, equation 2 in equation number 1। Equation number 1 है ये this one, इसके अंदर मैं डेल्टा ई की जगह ये वैल्यू अब पुट कर रहा हूँ, तो delta H is equal to delta E की जगह उसकी value Q minus P delta V and plus P delta V। यहाँ से जो है ये कैंसिल आउट हो गए और मेरे पास एक नई इक्वेशन आ गई delta H this is equal to Q P। तो ये जैसे आपके पास इक्वेशन पहले आई थी, अगर आप अपना प्रीवियस टॉपिक रिकॉल करें कि जब कांस्टेंट वॉल्यूम के ऊपर हमने परफॉर्म किया था तो ये इक्वेशन आई थी, और यहाँ पर कौन सी इक्वेशन आई है, delta H is equal to Q into P। तो these two equation आपके पास रिलेटेबल हैं कि जब आप अपने सिस्टम को कांस्टेंट वॉल्यूम पे रखेंगे तो तमाम की तमाम हीट जो है वो किस में जाएगी, इंटरनल एनर्जी में। और जब आप कांस्टेंट प्रेशर के ऊपर परफॉर्म करेंगे तो तमाम की तमाम हीट एनर्जी बराबर होगी उसकी Enthalpy के। तो this is very easy to understand and relate. तो ये था हमारे पास the concept of enthalpy. अब हम आप ही की बुक में गिवन एक एग्जांपल की मदद से इस कॉन्सेप्ट को मज़ीद जो है वो स्टडी करेंगे। तो हम चलते हैं अब अपनी एग्जाम्पल की तरफ। This is the example number 1 of your chapter number 7, जिसके अंदर Enthalpy की कैलकुलेशन वो मांगेगा। वो कह रहा है जी कि व्हेन, सबसे पहले कोई भी एग्जांपल सोल्व करें उसका गिवन डाटा जो है वो आप लिख लें कि हमें क्या क्या गिवन है। सबसे पहली वो बात कह रहा है जी कि 2 moles of hydrogen and 1 mole of oxygen। कह रहे जी एक ऑक्सीजन का मोल, 2 हाइड्रोजन के mole at temperature is equal to 100 degree C and pressure is equal to 1 torr। ये रिएक्ट करेंगे और प्रोड्यूस करेंगे, क्या प्रोड्यूस करेंगे, they will produce 2 mole of water and they will release the amount of energy जो कि डेल्टा एच होती है वो कितनी निकलेगी, 484.5 kilo joule of energy are evolved। अब एनर्जी इवॉल्व हो रही है मतलब निकल रही है, और निकलने वाली एनर्जी को हम पढ़ के आए हैं कि हम माइनस साइन से रिप्रेजेंट करते हैं। तो डेल्टा एच हमारे पास -484.5 किलो जाउल आ गई। आखिर में जो है आप यहाँ पर लिख लें रिक्वायर्ड। किसी भी न्यूमेरिकल को सोल्व करने का तरीका यही है कि आप पहले गिवन लिख लें, फिर उसके बाद रिक्वायर्ड चीज़ें लिखें कि हमसे मांगा क्या गया है। हमसे दो चीज़ें मांगी हैं। Number 1 is the delta H of 1 mole of water और number 2 is the delta E of 1 mole of water.
ये दो चीज़ें जो हैं हमसे मांगी गई हैं। अब हम चलते हैं इसके सोल्यूशन की तरफ। यहाँ पे मैं दोबारा इस ओवरऑल एग्जांपल का सिनेरियो समझा दूँ। वो इक्वेशन के बारे में डिटेल दे रहा है कि 2 मोल हाइड्रोजन के मिलेंगे, 1 मोल ऑक्सीजन का मिलेगा। इसकी इक्वेशन अगर मैं लिखूँ तो it will be 2H2 plus 1 mole of O2 this and it will form 2 mole of water। Equation भी बैलेंस है और डेल्टा H आपके पास है -484.5 किलो जूल। और हमसे मांगा क्या गया है कि डेल्टा H 1 मोल की निकालो। ये इक्वेशन में कितने मोल बन रहे हैं? 2 मोल, लेकिन मांगा 1 मोल का गया है, तो हम इसको डिवाइड करेंगे 2 से, हमारे पास ये वाला सॉल्व हो जाएगा। तो अब हम चलते हैं इसके सोल्यूशन की तरफ। सोल्यूशन में पहला पार्ट है जी delta H of 1 mole of water is equal to question mark। अब 1 मोल पानी का आपको डेल्टा H चाहिए, तो आपके पास जो होगा वो होगा delta H is equal to -484.5 kilo joule। ये आपको गिवन थी। This is delta H for 2 moles। Equation में इस इक्वेशन को दोबारा लिख देते हैं यहाँ पे 2H2 plus O2 forms 2H2O। तो ये 2 मोल की एनर्जी आपके पास गिवन है, but you have to find out for 1 mole। तो मैं इसको 2 से डिवाइड कर दूंगा, तो पहला आंसर जो मेरे पास आएगा that is -242.2 kilo joule per mole। तो this is delta H for 1 mole of water। तो पहला पार्ट हमारे पास कंप्लीट हो गया। दूसरा पार्ट है डेल्टा ई फाइंड आउट करनी है, और डेल्टा ई के लिए हमारी वही इक्वेशन यूज़ होगी जो हमने Enthalpy के टॉपिक में अभी शुरू में डिराइव की। वो इक्वेशन थी delta H is equal to delta E plus P delta V। इस इक्वेशन नंबर 1 के अंदर ये चीज़ हमारे पास मौजूद है जो कि यहाँ पड़ी हुई है। डेल्टा ई तो हमने फाइंड आउट करना है, पी डेल्टा we की वैल्यू हमारे पास नहीं है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, we will find out P delta V। अब पी डेल्टा we के लिए हम क्या करेंगे, हम आइडियल गैस इक्वेशन लगाएंगे। आप अपने थर्ड चैप्टर को रिकॉल करें, आइडियल गैस इक्वेशन वो ये कहती थी कि PV is equal to nRT।
अब जब डेल्टा आएगा तो P delta V is equal to delta N into R and T। T हमारे पास गिवन था जो कि 100 डिग्री C था। इसको जब मैं कन्वर्ट करूँगा केल्विन में तो मेरे पास ये आ जाएगा 373 केल्विन। इस इक्वेशन में पुट करने के लिए T मेरे पास निकल आया। R कैसे निकलेगा? R आपको पता है कि गैस कांस्टेंट होता है और ये हमने अपने यूनिट्स को देखते हुए लेना होता है। तो यूनिट्स को देखते हुए हमारा जो R है that is 8.314 joule per kelvin per mole, ये हम लेंगे। P delta V हमें चाहिए, R हमारे पास मौजूद है, T हमारे पास मौजूद है, डेल्टा N कहाँ से आएगा? इसको मैं इक्वेशन नंबर 2 कह रहा हूँ। डेल्टा N जो हमारे पास होगा वो होगा number of moles of products के बने कितने minus number of moles of reactants। Number of moles of product में से मैं रिएक्टेंट्स के मोल्स माइनस कर दूंगा तो मेरे पास आ जाएंगे डेल्टा एन के चेंज इन वॉल्यूम कितना आया है। अब मुझे यहाँ पे इक्वेशन लिखता हूँ मैं 2H2 plus O2 forms 2H2O। अब number of moles of products कितने हैं? 2, and number of moles of reactants कितने हैं? 2 प्लस 1 3। तो मैं इसको पुट करता हूँ, number of moles of products are 2, number of moles of reactants are 3 and it turns out to be -1। तो डेल्टा एन की वैल्यू -1 आ गई, आर की वैल्यू मौजूद है, टी की वैल्यू भी मौजूद है। इस इक्वेशन 2 में मैं सारी वैल्यूज अब पुट करूँगा। तो equation was P delta V is equal to delta N R T। Delta N is -1 mole, R हमारे पास है 8.314 into joule per mole per kelvin और मल्टीप्लाई बाय टी जो कि 373 केल्विन है। तो यहाँ से हमारे पास P delta V जो है वो निकल आएगा। ये केल्विन पर केल्विन से कट जाएगा, ये मोल पर मोल से कट जाएगा और जाउल में हमारे पास आंसर आ जाएगा जो कि है -3100 जाउल। और जब मैं इसको किलो जाउल में लिखूंगा तो it will be -3.10 kilo joule. ये P delta V की वैल्यू आ गई हमारे पास। लेकिन हमने ये P delta V की वैल्यू निकाली 2H2 plus O2 forms 2H2O, इस इक्वेशन से निकाली है ना, डेल्टा एन की वैल्यू इस इक्वेशन से निकली थी, वही इस्तेमाल की यहाँ पे। तो ये वैल्यू निकली है 2 मोल ऑफ वाटर के लिए, लेकिन हम तो अपना न्यूमेरिकल सोल्व कर रहे हैं for 1 mole of water, हमें तो डेल्टा ई चाहिए 1 मोल की। तो ये 2 मोल की जो है हमारे पास पी डेल्टा we निकली है, तो हम उसको 1 मोल के निकालने के लिए हम क्या करेंगे, for 1 mole of water हम इसको डिवाइड कर देंगे। तो for 1 mole of water P delta V is equal to -3.10 divided by 2। तो जब मैं इसको 2 से डिवाइड करूँगा तो मेरे पास आएगा जी 1.55 किलो जाउल पर मोल। अब हमारे पास P delta V की वैल्यू भी मौजूद है। अब हम इसको उठा के उस इक्वेशन में डाल देंगे। तो हमारे पास इक्वेशन थी, equation was delta H is equal to delta E plus P delta V। Delta E हमें फाइंड आउट करना है, तो इसको मैं इधर ही रखूँगा और ये हो जाएगा delta H minus P delta V। Delta H जो है हमने पहले हिस्से में निकाला था अपने इसी एग्जांपल के, जो कि निकला था -242.2, जब हमने उसके गिवन को हाफ कर दिया था। पहले पार्ट में Enthalpy जो निकाली थी ये उसकी वैल्यू पुट की, माइनस पी डेल्टा we अभी हमने निकाला जो कि क्या था -1.55। ये माइनस इक्वेशन का है और पी डेल्टा we जो है वो खुद भी माइनस में था, जो कि अभी हमने ऊपर उसको निकाला है यहाँ पर। This -3.10 को जब डिवाइड किया तो ये -1.55। इस वैल्यू को जब मैं माइनस में इधर पुट करूँगा तो ये माइनस माइनस हो जाएगा plus, it will be added up into this। तो -242.2 प्लस 1.55, तो डेल्टा ई जो energy for 1 mole of water formation की निकलेगी that will be -240.6 kilo joule per mole। तो this is how we can use the equation of enthalpy जो हमने फाइंड आउट की इनटू our examples, और इस तरह की ही मिलती जुलती एग्जांपल्स आपको एग्जाम्स में भी आ सकती हैं। तो this is very easy, all you need to have is the concept के work done by the system है तो पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा, क्या होगा, कहाँ पे कौन सी चीज़ किस तरह पुट करनी है, कहाँ से कहाँ पे गैस इक्वेशन लगानी है, आर की कौन सी वैल्यू इस्तेमाल करनी है, यूनिट्स की कैसे कांस्टेंट करने हैं, everything is important and you must have a complete grip on this। तो ये हमारा टॉपिक था अबाउट the enthalpy. अब जब Enthalpy का कॉन्सेप्ट हमारे माइंड्स में क्लियर हो चुका है तो फिर अब हम डिफरेंट एंथैल्पीज की डेफिनेशंस विद एग्जांपल्स जो से हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक्स में स्टडी करेंगे।